नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Education Line में। दोस्तों, कक्षा आठ के लिए बोर्ड परीक्षा 2023 के बारे में विषय आपका जो गणित है उसका पेपर यहाँ पे सोल्व करके आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, आप वीडियो को एंड तक देखना है और आपका पूरा पेपर है वो सेम पैटर्न पे रहने वाला है, तो आप अपना पेपर है अच्छे से तैयार कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट होगी, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं किस प्रकार का आपका पर्सन आएगा। सेम पर्सन आपके एग्ज़ाम में रहने वाले हैं, ठीक है, आपको अच्छे से तैयार कर लेना है। यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन है, ए बटा बी का योज्य प्रतिलोम होगा। अब दोस्तों जहाँ पे भी प्रतिलोम शब्द आपको लिखा आ जाता है, ठीक है, प्रतिलोम का मतलब आप समझते हैं कि जो संख्या दी गई है उसका उल्टा, ठीक है। अब उल्टा पूछा है, योज्य में यहाँ आपका चिन्ह बदल जाएगा। अगर यहाँ पे प्लस का चिन्ह है तो माइनस का आ जाएगा, माइनस का है तो प्लस का आ जाएगा। अब सीधी सीधी बात है, यहाँ पे ए बटा बी आपको दिया गया है तो ये क्या बन जाएगा, बी बटा ए बन जाएगा, लेकिन माइनस का, ठीक है। अब ये कहाँ पे लिखा गया है, ठीक है, बी बटा ए, ठीक है, तो बी बटा ए यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है, तो यहाँ पे ये आपका आंसर सही हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे दोस्तों अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है, तीन एक्स बराबर इक्कीस में एक्स का मान क्या होगा। दोस्तों जो समीकरण है आपके द्विघात समीकरण है वो आपके हंड्रेड परसेंट आएंगे, चार पाँच परसेंट आएंगे, छोटे भी आएंगे और बड़े भी आएंगे। मैं एक बार अच्छे से समझा रहा हूँ, पहले भी मैंने बहुत अच्छे से समझा रखा है, आप पूरा अच्छे से ध्यान रखें। तीन एक्स बराबर इक्कीस दिया गया है। अब ये एक्स इसके साथ लगा हुआ है तो एक्स तो ऐसा कैसे रह जाएगा, ठीक है, तो इसके साथ वाली संख्या कहाँ चली जाएगी, नीचे चली जाएगी। अब तीन को आपको पाड़ा आता है तो आप आराम से काट लेंगे, तीन सात इक्कीस, तो x यहाँ बच गया, बराबर में कितना आ गया सात, तो x का मान क्या आ गया सात। तो यहाँ पे आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इस प्रकार से आपको हल करना है। जो प्लस वाले हैं माइनस वाले हैं वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। <clears throat> रेखीय समीकरण में चर की अधिकतम घात होती है। दोस्तों जो रेखीय समीकरण आप बनाते हैं उसमें जो चर की घात होती है वो अधिकतम टू रखी जाती है। इसे आप रखते हैं two x square plus two x plus one, इस प्रकार की होती है। ये आपका रेखीय समीकरण होता है, उसमें अधिकतम घात है वो दो रखते हैं, और भी रख सकते हैं, लेकिन आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो बताया गया है वो इसी तक है। यहाँ पे देखिए चतुर्भुज के आमने सामने के बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं। अब यहाँ पे हम चतुर्भुज बनाते हैं, मान लीजिए ये चतुर्भुज है, अब इसके आमने सामने देखिए इसको इसको मिलाया, इसको इसको मिलाया, तो ये क्या है आपके विकर्ण है, ठीक है। ये क्या कहलाएंगे आपके विकर्ण। तो ये कहाँ पे लिखा गया है, ऑप्शन नंबर एक आ गया है, ठीक है। चतुर्भुज के आमने सामने के बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा, ठीक है, एक तो विकर्ण का हो गया, एक मान लीजिए कि चतुर्भुज है, ये भुजा है इसको ये मिला रहा है, ये भुजा है इसको ये मिला रहा है, तो इनको हम बोलते हैं लंब, ठीक है।
और आधार बोलेंगे नहीं, शंकु बोलेंगे नहीं, ये दो तो बिल्कुल भी नहीं होंगे, ठीक है। अब चतुर्भुज के आमने सामने के बिंदुओं को मिलाने वाली, ठीक है, आमने सामने के बिंदुओं की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब मान लीजिए कि ये बिंदु है यहाँ पे एक दो तीन, ठीक है, इसको यहाँ से मिला रहे हैं, इसको यहाँ से मिला रहे हैं, इसको यहाँ से मिला रहे हैं, इसको बोलेंगे हम लंब। अगर इसके कोनों को मिलाते हैं अपन, देखिए मान लीजिए कि इसका ये जैसे मान लीजिए ए बी सी और डी दिया गया है, तो बी और सी को मिलाने वाली, ए और डी को मिलाने वाली वो होंगे आपके विकर्ण। तो आप पर्सन को अच्छे से समझ लेना क्या पूछ रहा है, उस हिसाब से आपको आंसर देना है। आगे देखिए समांतर चतुर्भुज में सम्मुख भुजाएं होती है, ये आपका दे दिया गया, ठीक है। सम्मुख भुजाएं पूछी गई है, ये इसके सामने वाली हो गई, ये इसके सामने वाली हो गई, ठीक है। ये पूछा गया है कि जो सम्मुख भुजाएं होती है वो क्या होती है, किस अनुपात में होती है, सम, ठीक है। समांतर पूछा गया है, देखिए समांतर, समांतर का मतलब गया पूरा है वो सब कुछ समान है यहाँ पे, ठीक है, तो बराबर हो जाएगी यहाँ पे। समांतर की बात आएंगे तो सभी बराबर होंगी, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे निम्न में से पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, तो यहाँ पे देखिए इक्यासी है, तो नौ गुणा नौ आपको बताया इक्यासी बनता है, तो ये पूर्ण वर्ग हो गया। चार सौ इकतालीस है, ये इक्कीस का हो गया आपका। सेवेंटी नाइन ऐसा कोई भी संख्या नहीं है जो कि वर्ग है, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा, बाकी ये भी होता है। आगे देखिए निम्न में से किस संख्या के वर्ग संख्या के अंत में एक आएगा। अगर हम यहाँ पे वर्ग करते हैं तो उसके लास्ट में क्या आना चाहिए, एक आना चाहिए। अब देखिए नौ का करते हैं तो नौ नाम इक्यासी, मतलब लास्ट में एक आ रहा है, ठीक है बात। सात का करते हैं तो सात सात उनचास, लास्ट में नौ आ रहा है तो इसमें तो होगा ही नहीं, ठीक है। यहाँ पे देखिए दो को करते हैं तो चार आता है, तीन को करते हैं तो नौ आता है, तो एक किस में आ रहा है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है। यहाँ पे देखो 120 का 80 परसेंट आपको निकालना है, ठीक है, 120 का 80 परसेंट। अब देखिए 120 का 80 परसेंट आप कैसे निकालेंगे, 120 गुणा 80 आपने लिखा, बट्टे में आपको क्या लिखना है 100। जीरो से दो जीरो से यहाँ पे कट गया, बारह घंटे कितना हो गया 120, ठीक है। तो 120 का 80 परसेंट क्या हो गया, <clears throat> बीस आ गया आपका, ठीक है। ऐसे भी आप कर सकते हैं, या फिर देखो 120 का, ठीक है, 120 का 80 परसेंट, तो वही 80 आ गया, 80 परसेंट पूछ रहा है तो इसके बट्टे में 100 आएगा आपका, ठीक है। तो ये आपसे आराम से काटेंगे, वही 120 आ जाएगा आपका आंसर, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, तो त्रिभुज ये हो गया, इसके तीनों जो कोण होते हैं उसका योग है वो 180 डिग्री होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। मूल बिंदु के निर्देशांक होते हैं दोस्तों, मूल बिंदु के निर्देशांक अच्छे से बता रखे हैं मैंने पहले भी, मैं एक बार आपको अच्छे से बताता हूँ। यहाँ पे देखिए ये इस प्रकार से बनता है आपका, ठीक है। अब ये मूल बिंदु यहाँ पे होंगे तो मूल बिंदु यहाँ पे होंगे तो यहाँ पे एक जीरो आ जाएगा और यहाँ पे जीरो आ जाएगा, तो जीरो जीरो जिसमें दिया गया है वो आपका correct answer option number C, ठीक है। मूल बिंदु को निर्देशांक हमेशा जीरो होंगे।
यहाँ पे देखिए सिक्स एक्स वाई तथा फोर एक्स स्क्वायर का गुणनफल है वो क्या होगा, मतलब इन दोनों को आपको क्या करना है, गुणा करना है। चलिए मैं बताता हूँ कैसे करना है। सिक्स एक्स वाई गुणा फोर एक्स स्क्वायर, ठीक है, ये आपको करना है। अब यहाँ पे देखो छः को चार से गुणा करेंगे तो कितना आ गया, चौबीस। सीधी सी बात है, चौबीस आ गया। अब चौबीस इसमें है और इसमें है, इन दोनों में है ही नहीं, तो इन दोनों को तो आप भूल जाइए कि ये आंसर होंगे। अब दूसरा बात करेंगे हम एक्स की, दो एक्स ऑलरेडी है एक्स स्क्वायर और एक एक्स ये रहा, तो ये कितने बन जाएंगे आप एक्स की पावर तीन, वाई एक है तो वाई एक ही बन जाएगा, तो चौबीस एक्स की पावर तीन और वाई ये किस में है, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है आपको। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा ए वाला, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे आपको पाँच बटा छः, फिर पाँच बटा छः गुणा पाँच बटा छः गुणा पाँच बटा छः ये दिया गया है, ये आपको देखना है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे अगला दिया गया आपको <clears throat> ये दिया गया है, तो इसको आपको कैसे सोल्व करना है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर आपको दिया गया है, ठीक है। चलो इसको होल करते हैं, तो यह लिखेंगे अपन ए स्क्वायर, ठीक है, फिर plus B square minus two A B, ये इसका फॉर्मूला होता है जो ऐसा कैसा होगा। अब ये कहाँ पे लिखा गया है, ए स्क्वायर, ठीक है, और B square minus two A B. अब माइनस मैंने क्यों लिखा, देखिए यहाँ पे ए है तो ए का तो ए स्क्वायर आ गया, अब बी है तो माइनस का बी गुणा माइनस का बी, तो माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा, इसलिए ये बी स्क्वायर बन गया। तो देखिए प्लस का बी स्क्वायर इसमें है, इसमें भी है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे ये जो माइनस का है दूसरा वो माइनस का ही रहेगा, ठीक है, तो टू ए और बी आ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा, ठीक है। दो अंकों की संख्या ए बी को लिख सकते हैं, दो अंकों की कोई संख्या है ए और बी, उसको हम किस किस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है, ये यहाँ पे पूछा गया है। तो यहाँ पे अलग अलग दिया गया है मेथड, है ना। अगला मैं बात करूँगा पंद्रह बटा सोलह X Y Z nine X Y Z का गुणनफल क्या होगा। चलिए यहाँ पे गुणनफल करते हैं, पंद्रह बटा सोलह एक्स वाई और जेड गुणा नौ एक्स वाई और जेड, ये आपको दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इन संख्याओं को काट लेना है, ठीक है, जो कट रही है उसको काट लेना है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ <clears throat> तीन से काटने की, ठीक है, तो गुणनफल की पूछा गया है ना, मतलब गुणांक पूछा गया है, तो गुणा आपको इसको बताना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे पंद्रह एक्स, तो यहाँ पे आपको काटना होगा सबसे पहले तो, जैसे कि एक्स वाई जेड सब दिए गए हैं ना, वो आपको काटना होगा, किससे कौन सी संख्या कट रही है, नहीं कट रही है, ठीक है। आगे हम बात करेंगे यहाँ पे रिक्त स्थानों की पूर्ति। समीकरणों में सदैव किसका चिन्ह प्रयोग होता है। दोस्तों कोई भी जो समीकरण बनता है उसमें किसका चिन्ह है वो प्रयोग होता है, ठीक है, ये आपको बताना है। वर्ग संख्याओं के अंत में, ठीक है, वर्ग संख्याओं के अंत में बुनियों की संख्या केवल कितनी होती है, ब्याज का जो संयोजन है वो कितने होने पर ब्याज की दर आधी हो जाती है। यहाँ पे देखिए टू की बटा आठ एक्स की पावर फोर में एक्स फोर का गुणांक है वो क्या होगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको देख लेनी है। हम आगे बात करेंगे बड़े क्वेश्चन जो आपके होंगे सरल करने वाले। इस प्रकार के प्रश्न आपको मिलेंगे जिनको आपको सरल करना है, मात्र गुणा भाग करना है आपको, ठीक है, आप आराम से कर लेंगे इनको।
इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है जो घातांक के रूप में आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, फोर की पावर तीन, देखो इसको कैसे करेंगे, चार की पावर तीन दिया गया है, मतलब चार को तीन बार गुणा करना है आपको ऐसे ऐसे, ठीक है। तो चार को तीन बार गुणा करेंगे तो चार गुणा चार गुणा चार, ठीक है, तो चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ, तो ये चौंसठ हो गया, फिर गुणा आ गया, फिर चार को चार बार करेंगे तो सोलह चौक चौंसठ तो ऑलरेडी हो गया था, फिर एक बार और करेंगे तो चौंसठ को मैंने चार बार और किया तो छः चौका चौबीस का, सॉरी चार चौक सोलह का छः आ गया, हासिल की एक आ गई, छः चौका चौबीस एक पच्चीस, दो सौ छप्पन, तो चौंसठ प्लस गुणा है आपका दो सौ छप्पन हो जाएगा आपका, है ना। अब यहाँ पे भाग दिया गया है चार की पावर तीन, भाग का मतलब ये नीचे आ गया अब, ठीक है, यानी कि चार की पावर तीन नीचे आ गया। तो यहाँ पे अपन चार की पावर तीन को चार की पावर तीन से बाद में जो है संख्याएं आएगी तब काट सकते हैं, ठीक है, ब्रैकेट को हल करने के बाद, पहली नहीं काटेंगे आप, आप बाद में काट सकते हैं इसको। तो इस प्रकार से आप इसको करेंगे। आगे देखेंगे पाँच बटा छः एक्स प्लस सात बटा छः एक्स प्लस एक बटा छः एक्स का योगफल क्या होगा। देखिए योगफल के लिए यहाँ पे लघुत्तम आपका छः आ जाएगा, ठीक है। अब ऊपर देखिए संख्या दी गई है आपको पाँच एक्स प्लस सात एक्स प्लस वन एक्स, ठीक है। तो इनको जोड़ो कितना हो गया, पाँच और सात बारह, बारह और एक तेरह, तो तेरह एक्स बटा छः आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए एक अनुपात चार को प्रतिशत में परिवर्तित कीजिए। तो यहाँ पे एक बटा चार दिया गया है, इसको परसेंट में आपको बदलना है, ठीक है। तो परसेंट में क्या हो गया, ऊपर सौ हो गया, बटे में चार हो गया, तो पच्चीस चौक सौ, यानी कि पच्चीस परसेंट आ गया आपका ये। तो इसका आंसर क्या आ गया आपका, पच्चीस परसेंट। नेक्स्ट देखिए आठ हज़ार का घनमूल अभाज्य गुणनखंड द्वारा ज्ञात कीजिए। अब सीधे सीधे अभाज्य गुणनखंड आपको याद करना है, तो ये लीजिए अभाज्य गुणनखंड के द्वारा आपको इसका गुणनखंड है वो ज्ञात कर लेंगे। दो का भाग दिया चार, इस प्रकार से आप दे सकते हैं। बयालीस का वर्ग है वो आपको ज्ञात करना है। अब आपको वर्ग नहीं आता है तो सीधा सीधा क्या करना है, आपको उसी संख्या को उसी संख्या से गुणा कर देना है। दो दूनी चार और चार दूनी आठ, फिर गुणा लगाया, चार दूनी आठ आपने लिखा यहाँ पे और चार सौ सोलह लिखा, तो कितना आ गया चार, ठीक, आठ आठ सोलह का छः हासिल की एक और सात एक, सत्रह सौ चौंसठ आपका आंसर आ गया। इसके बाद देखिए आयत की परिमाप है उसका सूत्र आपको बताना है। तो आयत का परिमाप आप जानते हैं two bracket L plus B, मतलब लंबाई प्लस चौड़ाई, ठीक है। आगे देखिए एक समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक आंतरिक कोण की माप ज्ञात कीजिए जिसकी भुजाएं पाँच सेंटीमीटर है, ठीक है। इसके बाद देखिए ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है two x minus three, two x यहाँ पर दिया गया है, इसको देखो हल करना है, मैं आपको डायरेक्ट बताता हूँ हल कैसे करेंगे। टू एक्स आपको दिया गया है, ठीक है। इधर वाला जो एक्स है लास्ट वाला जो साइड में दे रखा है, अपन उसको इधर लाएंगे तो ये एक्स बन गया। अब यहाँ पे दो ऑलरेडी है, ये माइनस का है, उधर जाके प्लस का हो जाएगा, ये तीन इधर का, ठीक है। अब दो एक्स में से एक एक्स किया तो कितना बच गया, एक बच गया, और दो और तीन कितने हो गए, पाँच, तो एक्स बराबर क्या आ गया, पाँच, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका पाँच, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे माइनस दो बटा तीन into four by five into six by सोलह ये आपको दिया गया है, तो इसको आपको सोल्व करना है, ठीक है, हल करना है इसको आपको हल। तो यहाँ पे आराम से इसको आप हल कर सकते हैं, ठीक है।
ऊपर वाली संख्याओं को गुणा करें, नीचे वाली संख्याओं को गुणा करें, आराम से हो जाएगा। अगर कोई कट रहा है तो आप उसको काट सकते हैं, जैसे कि चार एकम चार, चार चौक सोलह, फिर दो एकम दो, ठीक है, दो एकम दो आपने लिखा, फिर दो दूनी चार यहाँ पे कट जाएगा, ठीक है। ये देखिए एक कट गया, चार चौक सोलह, दो एकम दो, दो दूनी चार, तो यहाँ पे ऊपर क्या बच गया, ओनली छः बच गया। नीचे कितना बच गया आपका, तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह दूना तीस, माइनस ये, ठीक है। अब छः एकम छः, छः पंजे तीस, तो माइनस का एक बटा पाँच आपका आंसर आ गया। यहाँ पर देखिए ऐसी पांच परिमेय संख्याएं लिखिए जो दो से छोटी है, ये आपको याद करना है। बाकी दोस्तों पेपर में कुछ ऐसा ज़्यादा हार्ड आपका आने वाला नहीं है, ठीक है। दो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, उन चीज़ों को आपको पूरा पेपर में आपको बता रहा हूँ, उन चीज़ों को आप एक बार अच्छे से और पढ़ लेना, है ना, समीकरण वगैरह हो गए उनको। यहाँ पे देखिए समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी में एक्स वाई जेड के मान आपको ज्ञात करना है, ठीक है। यानी कि ये एक्स है, ये वाई है, ये जेड है, इनका मान आपको ज्ञात करना है। अब यहाँ पे दोस्तों एक डिग्री दिया गया आपको सौ का, ठीक है, कितना दिया गया है, सौ। अगर मैं दोस्तों इसको बात करूँ ये वाले संख्या इसको, ठीक है, इसमें दोस्तों यहाँ पे सौ दे दिया गया है आपको, तो ये कितने का बच गया, ये पूरा एक सौ अस्सी का होता है, तो ये कितने का बच गया, अस्सी का। तो ये जब अस्सी का बच गया तो ये भी आपका अस्सी का बन जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों पूरे हो गए एक सौ अस्सी के। ऐसे ही यहाँ पे भी यही होगा, एक सौ का होगा, एक एक सौ अस्सी का। आगे देखिए वह छोटी संख्या, छोटी पूर्ण संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें दो सौ बावन को गुणा करने पर ये एक पूर्ण वर्ग संख्या बन जाती है। इसकी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। इसके बाद देखिए अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा 512 का गुणन घनमूल है वो आपको ज्ञात करना है। कौन सा, घनमूल। अब घनमूल क्या होता है, एक तो होता है वर्गमूल, एक होता है घनमूल। घनमूल क्या होगा, जो संख्या दी जाती है उससे छोटी होती है, कभी भी ध्यान रखना। और वर्गमूल पूछा जाता है तो वो संख्या क्या होती है, जैसे पाँच का मैं वर्ग पूछा मैंने, ठीक है, तो ये पच्चीस हो गया, तो बड़ी हो गई ना इससे। और अगर इसका पच्चीस का मैं घनमूल पूछूंगा तो क्या जाएगी, पाँच, तो छोटी हो गई। इस बात का आप जरूर ध्यान रखना, इससे आपको उत्तर ढूंढने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, आप आराम से उत्तर सेट कर सकते हैं अगर ऑब्जेक्टिव में भी आपका आता है तो, ठीक है। तो पाँच सौ बारह का आप निकाल सकते हैं, शायद छः गुणा छः गुणा छः, छः का छत्तीस, छः को गुणा करें छः ये नहीं होगा, ठीक है, आठ का हो सकता है, आठ घंटे चौंसठ गुणा छः, आठ चौक बत्तीस का दो, हासिल की तीन, छः का छत्तीस और तीन, ये भी नहीं होगा, मतलब बड़ी संख्या होगी यहाँ पे, ठीक है। तो बड़ी संख्याएं और कौन सी हो सकती है, तो तो साथियों यहाँ पे 512 का जो घनमूल है वो आठ ही होगा। अभी मैंने जो मिस्टेक कर दिया था, देखिए मैं बताता हूँ, आठ गुणा आठ गुणा आठ, घनमूल होता है ना वो तीन बार होता है गुणा, ठीक है। तो आठ घंटे हमने क्या किया, चौंसठ किया, फिर एक बार आठ को और से गुणा करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ, एक बार तो हमने चौंसठ तक कर लिया, फिर आठ को करना है, तो आठ चौक बत्तीस का दो, हासिल की लगाए तीन, आठ छः की अड़तालीस और तीन इक्यावन, तो पाँच सौ बारह बन गया। तो इसका घनमूल क्या आ गया, इसका आंसर क्या आ गया आपका, आठ आ गया। यहाँ पे देखिए ए तथा बी का मान ज्ञात कीजिए, जहाँ ए तथा बी एक अंक है। अब यहाँ पे आपको अंक है वो डिफाइन करना है। अब यहाँ पे दो आया है, ठीक है, जोड़ है पाँच, तो ये है रहा, तो यहाँ पे ए का मान सात होगा, सात और पाँच बारह का दो यहाँ पे आ गया, हासिल की एक लग गई, ठीक है। तो तीन और दो पाँच, पाँच और एक छः, तो ए का मान तो क्या आ गया आपका सात और बी का मान क्या आ गया आपका छः। तो इसी प्रकार का पेपर है दोस्तों वो आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे और अगले प्रश्नों की बात करते हैं। आगे एक प्रश्न दोस्तों आप यहाँ पे देखिए, एक स्कूटर है वो बयालीस सौ रुपये में खरीदा गया है, आठ प्रतिशत वार्षिक दर से इसके मूल्य का अवमूल्यन है हो गया है। एक वर्ष बाद स्कूटर का मूल्य है वो आपको ज्ञात करना है, ठीक है, एक वर्ष के बाद में आपको ज्ञात करना है, तो आप आराम से कर सकते हैं। बयालीस हज़ार आपको दिया गया है, आठ परसेंट दिया गया है और एक वर्ष बाद तो एक समय दिया गया है, बटा में सौ लगाना है, तो जीरो से जीरो कट गए, इनको गुणा करें जो संख्याएँ आएंगी वो आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए राहुल और हारून की वर्तमान आयु में अनुपात है वो पाँच बटा सात का है। चार वर्ष बाद उनकी आयु है वो छप्पन हो जा, हाँ, छप्पन हो, हो जाएगी, तो वर्तमान आयु ज्ञात करें। तो देखिए यहाँ पे क्या बटा है, पाँच एक्स बटा सात एक्स, चार वर्ष बाद, ठीक है, तो प्लस का चार प्लस का चार बराबर कितनी बच गई, छप्पन, बराबर छप्पन बन गई, ठीक है। अब इसको आपको हल कर लेना है, ठीक है, इसको इधर ले जाके कर लो, चाहे इसको इधर ले जाके करो, किधर भी करो, इसकी वर्तमान आयु आप आराम से निकाल सकते हैं। इस प्रकार आपको सबसे पहले समीकरण बनाना होगा, ठीक है। यहाँ पे सरल करना है, सरल करने वाला वही है मेथड, आप आराम से इसको सरल कर सकते हैं। मान ज्ञात कीजिए, ये भी आप कर लेंगे। यहाँ पे दोस्तों उपयुक्त पैमाने के आधार पे कुछ आलेख है वो आपको पूछे जाएंगे, जिसका आंसर आपको देना है, ठीक है। तो ये दोस्तों पूरा पेपर यहाँ पे हो जाता है। इसके बाद और भी मैं जो भी मॉडल पेपर आपको करा दूंगा। और मैं एक बार फिर से बता दूं कि दोस्तों जो मेथड बताया है, जो प्रश्न मैंने बताया है, ऐसे कैसे एग्जाम में आपको पूछे जाएंगे, आप इनको तैयार कर लेना, आपके पास पासबुक दी गई है। बाकी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, आपका कोई भी कमेंट है। बाकी आप हमारे टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप से जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप उसको ज़रूर ज्वाइन कीजिए। बाकी स्कूल कॉलेज से जुड़ी हुई अपडेट जानकारी भी आपको मिलती रहती है। धन्यवाद।